Hello students, next हम डिस्कस करेंगे एग्जांपल नंबर थ्री। क्या कह रहा है, Rashid has build a cubical water tank. एक क्यूबिकल वाटर टैंक बनाया उस बंदे ने, ठीक है साहब, बना लिया कुछ इस टाइप से। Okay, tank with lid for his house with each outer edge, और जो उसका आउटर एज है वो कितना है, 1.5 मीटर है। गिवन कंडीशन डाल देता हूं मैं यहाँ पे, आ, कितना हो जाएगा, Each outer edge of tank 1.5 metre. Metre को सेंटीमीटर में कैसे बदलते हैं, 1.5 इंटू हंड्रेड। क्यों कर रहा हूं मैं, क्योंकि यहाँ एक और यूनिट सेंटीमीटर में दे रखी है। ये जीरो से जीरो गया तो ये 150 सेंटीमीटर आ गया आपके पास, ठीक है। He gets the outer surface of the tank excluding the base. वैसे आप इमेजिन करो ये बॉक्स है कोई आपके सामने ना, एक मिनट ये बॉक्स ले लेता हूँ मेरे इसमें, ये बॉक्स है, इस बॉक्स के जो है आउटर का जो बेस है, इस बेस को छोड़ दो, इसके अलावा मुझे हर जगह पे कवर्ड विथ स्क्वायर टाइल लगानी है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यानी बेस नीचे वाला छोड़ना है, उसके अलावा मुझे फाइव फेसेस पर जो है टाइल्स की वो क्या लगानी है, बेस पे कवर करना है, टाइल्स से कवर करना है उसको। ठीक है सर, समझ गया। अब मेरी बात सुनना क्या कह रहा हूं मैं। वैसे क्यूब के जो है Surface Area होता है, total surface area of cube कितना होता है, सिक्स इंटू ए स्क्वायर। अगर मैं इसकी साइड ए मान लूँ तो, यानी सिक्स इंटू साइड स्क्वायर होता है। क्यों बोल रहा हूं मैं ऐसा, एक फेस का एरिया साइड स्क्वायर, फिर दूसरे फेस का एरिया साइड स्क्वायर, तीसरे का, चौथे का, फिफ्थ का, सिक्स का, ऐसे करके सिक्स इंटू साइड स्क्वायर होता है। अगर मैंने एक फेस हटा दिया इसमें से तो कितने फेस बचे यहाँ पे, फाइव फेस बचे। कितने फेस बचे, फाइव फेस बचे। तो मैं क्या कह सकता हूँ यहाँ पर, outer surface area of tank excluding base, base को छोड़ के कितना होता है, सिक्स इंटू साइड स्क्वायर होता है। कितना होता है, सिक्स इंटू साइड स्क्वायर होता है। तो साइड कितनी है देखो भैया आपके सामने, सर साइड हमारे पास आ गई है 150 का होल स्क्वायर, ठीक है। हम इसको सॉल्व नहीं कर रहे हैं अभी यहाँ पे, और ये मैं लिख रहा हूँ सेंटीमीटर स्क्वायर, आप चाहो तो मल्टीप्लाई कर लो, नहीं करना तो मत करो। आगे बोल रहा है यहाँ मुझे टाइल्स बिछानी है, देखो ऐसी चौकोर चौकोर, है ना। और ये जो टाइल है आपके पास, ये टाइल किस शेप में है, स्क्वायर की शेप में है। किस शेप में, स्क्वायर। और उनका जो साइड दे रखा है वो भी दे रखा है ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव। अब मुझे क्या निकालना, how much spend, कितना कॉस्ट खर्च होगा अगर 480 पर डजन की टाइल की कॉस्ट है तो। पर डजन मतलब हो गया 12 टाइल, एक डजन में कितने होते हैं, 12 टाइल होते हैं, तो 12 टाइल 480 रुपीज के हिसाब से चल रही है, तो कितना कॉस्ट लगेगा ये आपको बताना है यहाँ पर। समझ में आ गया? ठीक है। अब देखो क्या करना है आपको, आपको ये करना है यहाँ पर कि आ, हमें सबसे पहले नंबर ऑफ टाइल्स निकालने हैं। तो आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड पर, यहाँ तक एक बार पॉज कर कॉपी करेंगे सभी स्टूडेंट्स। हमें क्या निकालना है, सबसे पहले नंबर ऑफ टाइल्स निकालने हैं। नंबर ऑफ टाइल्स का फॉर्मूला क्या होता है, टोटल Surface Area जिस पर भी टाइल बिछेगी उसका area upon one tile area, यही होता है। ठीक है सर, एक टाइल का एरिया कैसे निकलेगा सर, वन टाइल एरिया जो है वो किस शेप में है, स्क्वायर के शेप में है, तो मैं यहाँ पे साइड स्क्वायर बोल सकता हूँ, यानी 25 का स्क्वायर। देखो टोटल Surface Area कितना निकला, six into one fifty into one fifty, ये निकला है ना, देखो इंटू वन फिफ्टी का स्क्वायर, और नीचे कितना आ जाएगा एक टाइल का एरिया 25 इंटू ट्वेंटी फाइव। ठीक है सर, अब आप इसको कट करो, कैसा आएगा देखो सर, ये हो जाएगा, एक सेकंड एक सेकंड गड़बड़ कर दिया अपने, सिक्स क्यों ले लिया यहाँ पे, हमारे पास तो फाइव फेसेस है ना ओनली। अरे यार आप लोग सोच रहे होगे सर क्या करे जा रहे हो आप, फाइव आएगा भाई इसमें ना, मिस्टेक हो गया थोड़ा सा, बोल ये फोल तो फाइव रहा हूँ, लिख सिक्स रहा हूँ। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, एक्सक्लूडिंग बेस करना है, तो एक बेस कम हो गया, तो कितने फेस बच गए हमारे पास, फाइव फेस बच गए। कितने फेस बच गए हमारे पास भैया, फाइव फेसेस बच गए हैं ना, फाइव इंटू साइड स्क्वायर। एक सेकंड यहाँ कुछ नहीं आएगा, ठीक है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है सर, फाइव से कट किया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और ये जीरो, ठीक है सर। और क्या आ गया है इसके अंदर, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन जीरो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, कितना हो गया, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, वन एट्टी टाइल्स जो है वो बिछेंगी उस पूरे को कवर करने के लिए। ठीक है, अब आपको क्या निकालना है, कॉस्ट निकालना है। क्या निकालना है, कॉस्ट। यहाँ तक पॉज करके कॉपी करेंगे सभी स्टूडेंट्स, मैं चल रहा हूँ नेक्स्ट स्लाइड पर। अब देखो सबसे पहले तो वन टाइल का कॉस्ट निकालो, वन टाइल का कॉस्ट निकालो। एक टाइल का कॉस्ट कितना आएगा, 480 पर डजन है ये, यानी 480 रुपीज है 12 टाइल्स के, तो एक का निकालने के लिए मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है सर, एक टाइल का कॉस्ट कितना है, 40। अब आपको क्या निकालना है, कॉस्ट ऑफ द टाइल्स आपको निकालना है, कॉस्ट ऑफ कितनी टाइल, 180 टाइल्स, कितना निकल जाएगा, 40 इंटू वन एट्टी, मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा।
ये लो, क्लियर है यहाँ तक। 7200 रुपीज चार्ज लग जाएगा, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ hence how much he would spend, he would spend for the tile, he would spend 7200 for the, clear है यहाँ तक। ये हुआ कंप्लीट एग्जाम्पल 3।